नमस्कार, मैं हूं Manoj Verma. हमारे खास कार्यक्रम देश की बात में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने भारतीय राजनीति को चार दशकों से भी अधिक समय से तक बहुत करीब से देखा और देख रही हैं। उन्होंने कांग्रेस के नेतृत्व को भी करीब से देखा, कांग्रेस की कार्यशैली को भी देखा और भारतीय जनता पार्टी को भी करीब से देख रही हैं। Rajya Sabha की पूर्व उपसभापति, भाजपा की वरिष्ठ नेता Najma Heptulla हमारे साथ हैं। नजमा जी, आपका स्वागत है।
शुक्रिया
नजमा जी, चुनाव चल रहे हैं देश में, लोकसभा के लिए वोट पड़ रहे हैं, लेकिन सवाल आम जनता से कम और टोपी की राजनीति पे अधिक उठ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी को कौन सी टोपी पहननी चाहिए थी, कौन सी नहीं पहननी चाहिए थी।
जी,
ये टोपी की राजनीति है क्या, इसे किस रूप में आप देखती हैं?
देखिए, मैं इस रूप में देखती हूँ, मैं टेलीविज़न पर डिस्कशन देख रही थी, महमूद मदनी ने बहुत अच्छा कहा। मैंने भी इंदौर में बात कहा था कि आज मुसलमानों को टोपी की नहीं रोटी की ज़रूरत है, पेट पालने की ज़रूरत है, वो टोपी लगा के पेट नहीं पलता है खाली। तो मैं सवाल ये करती हूँ उन लोगों से, कौन सी टोपी? वो टोपी जो मौलाना आज़ाद लगाते थे, जो मुसलमानों के कायद थे, इमामुल हिंद थे, या वो टोपी जो जिन्ना साहब लगाते थे, या वो टोपी जो शाही इमाम लगाते हैं और उनके भाई लगाते हैं, या वो टोपी जो फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला लगाते हैं, किस टोपी की बात हो रही? या या ये कांग्रेस की नेहरू कैप की बात, गांधी कैप की बात करते हैं जो नेहरू जी लगाते थे, कौन सी टोपी की बात कर रहे हैं? सिखों का एक पगड़ी है, आइडेंटिफाइड है कि मेजॉरिटी सिख वो ही पहनते हैं, पर मुसलमान तो अलग अलग अपने अपने पसंद के हिसाब से टोपियां पहनते हैं। अगर ये बात वो स्कल कैप की है तो उसके साथ बहुत दुखित यादें जुड़ी हुई हैं, क्योंकि जिस जिस नेता ने वो टोपी पहनी उसने मुसलमानों के साथ इंसाफ नहीं किया, दगा करी। चाहे वो मुलायम सिंह यादव हों, चाहे लालू प्रसाद यादव हों, चाहे मुलायम के बेटे हों, चाहे नरसिम्हा राव भी हों, कोई भी हों, उन्होंने जिसने भी ये टोपी लगाई, तो इस टोपी के साथ जब इतनी दुखी यादें हैं तो क्या ज़रूरत है कि नरेंद्र मोदी वो टोपी लगाएं? मेरी समझ में नहीं आता ये टोपी की पॉलिटिक्स क्या चल रही है। आज ज़रूरत है डेवलपमेंट की, विकास की, मुसलमानों को नौकरी की, बच्चों को तालीम की, और यहाँ इमोशन में फंसा के टोपी टोपी कर दिया। रोटी की बात करो भाई,
नजमा आपा जी, जब टोपी की बात होती है तो गुजरात दंगों की बात भी होती है। विरोधियों का कहना है कि नरेंद्र मोदी पे गुजरात दंगों का आरोप है और अगर वो प्रधानमंत्री देश के बने तो शायद देश का बहुत बुरा होगा, देश के लिए अच्छा नहीं होगा, धर्मनिरपेक्षता खतरे में पड़ जाएगी, सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिलेगा, ना जाने किस किस तरह के आरोप और सवाल वो उठाते हैं। आखिर आप नरेंद्र मोदी की पीएम पद पे उम्मीदवारी को किस रूप में देखती हैं?
देखिए, मैं तो एक एक ऐसे नेता के रूप में देखती हूँ जो ही मीन्स बिजनेस, काम, विकास, डेवलपमेंट, लोगों के भले के लिए काम, पीस, ये इन सब की चीज़ को मैं देखती हूँ। और मैं अगर कंपेयर करूँ, आप मुझे ये बताइए, मैं तो आपसे पूछ रही हूँ कि कितने कितने चीफ मिनिस्टर थे जहाँ दंगे हुए? बम्बई में दंगे हुए तो आप बताइए कौन चीफ मिनिस्टर थे 93 में? भागलपुर का दंगा हुआ तो चीफ मिनिस्टर कौन था? यूपी में दंगे हुए तो चीफ मिनिस्टर कौन थे? किसी को याद है क्या? ये तो याद दिल रखा गया है कि नरेंद्र मोदी के यहाँ दंगे हुए। कोई नहीं कहता कि दंगे अच्छे होते हैं, कोई नहीं कहता कि गुजरात के दंगे अफसोसनाक नहीं थे, मगर गुजरात के लोग खुद अब आगे बढ़ गए हैं, क्योंकि वो हिंदुस्तान के मुसलमान तो हजारों दंगों से आगे निकल के चले गए हैं, भूल दिए हैं। और गुजरात का अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखिए तो पिछले दस साल से वहाँ कोई दंगा नहीं हुआ। वहाँ गुजरात के मुसलमान सच्चर कमेटी की रिपोर्ट जो तो कांग्रेस पार्टी ने निकलवाई है, उस रिपोर्ट के लिहाज से, उसकी रूह से गुजरात के मुसलमान हिंदुस्तान के और सो कॉल्ड सेकुलर स्टेट से ज़्यादा बेहतर हैं। बंगाल के मुसलमान हो, चाहे बिहार के हों, चाहे यूपी के हों, उनकी हालत ख़राब है। गुजरात के मुसलमान तो दंगे को भूल के आगे बढ़ गए हैं और सोच लिया है कि हमें विकास की तरफ जाना है। तो इसी इसी पूरे फ्रेमवर्क में मैं नरेंद्र मोदी जी को देखती हूँ।
नजमा आपा जी, आप कांग्रेस में करीब तीन दशकों से भी अधिक समय तक सक्रिय राजनीति में रहीं, विभिन्न पदों पर वहाँ रहीं, अहम पदों पर रहीं आप। कांग्रेस धर्मनिरपेक्षता का सवाल आज जोर शोर से फिर उठा रही है और जितने मोदी और भाजपा विरोधी दल हैं उनसे आह्वान कर रही है कि वो धर्मनिरपेक्षता के मुद्दे पे एकजुट हों। आप कांग्रेस की जो धर्मनिरपेक्ष राजनीति है, आपने करीब से देखा है, क्या है उसके पीछे? क्या सिर्फ राजनीति है या मुसलमानों का हित है, अल्पसंख्यकों का हित है?
बिल्कुल राजनीति, ये तो खुले दिखता है राजनीति, ये इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको वोट बैंक के तरह से इस्तेमाल करें। मैं एक मीटिंग में बिहार में थी तो उन्होंने कहा मुस्लिम वोट, मैंने कहा मुस्का आप आए हैं हमसे वोट मांगने के लिए, तो हमने कहा हाँ आए हैं आपसे हम वोट मांगने के लिए, हमारी पार्टी के लिए, नरेंद्र मोदी के लिए। तो क्यों नहीं आए? हमारा फ़र्ज़ है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि अगर हम कैंडिडेट खड़ा कर रहे हैं अपना और हमारा कोई प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट हमने डिक्लेयर किया, तो ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम देश के हर समुदाय के लोगों से बात करें, उनसे पूछें कि उनकी क्या मुश्किलात हैं, और अगर हम नहीं आए तो आप हमसे नाराज़ हो। और जहाँ तक सवाल होता है कांग्रेस का, अगर आप पूरी तारीख देखें, हिस्ट्री देखें, इतिहास देखें, तो मुसलमानों की हालत गिरती रही है, गिरती रही है, गिरती रही है। ये आज चौंसठ साल की आज़ादी के बाद कम से कम पचास पचपन साल तो कांग्रेस ने हुकूमत करी थी, तो कौन जिम्मेदार है इसका? नरेंद्र मोदी का तो थर्ड टर्म है, वहाँ मुसलमानों की हालत बेहतर हो गई। ये तो कितने दशकों से बैठे हैं, पर इन्होंने किया पाँच दशक से ये कांग्रेस की सरकार। और यही वजह थी जो मेरा कांग्रेस से दिल भर गया। मैंने कहा ये वो कांग्रेस नहीं है जो मुझे विरसे में मिली थी, जो मौलाना आज़ाद की कांग्रेस थी। मुझे लगता है कि लोगों को बहुत इस बात पे अचंभा हुआ होगा जब हमने छोड़ी। मैंने कहा नहीं उस वक्त, मगर मेरे दिल में एक दर्द था कि क्या हालत मुसलमानों की है, गरीबी, भुखमरी, पिछड़ापन, तालीम नहीं है, एजुकेशन नहीं है, जब जब एजुकेशन नहीं होगी तो जॉब्स नहीं है। तो उस पार्टी से जो सिर्फ ज़बानी बात करती है, टोपी पहन लेती है, सेकुलरिज्म, ये काय का सेकुलरिज्म है? वो वोट बैंक अब दिवालिया हो गया है, क्योंकि किसी भी बैंक में आप जब तक पैसा डालोगे नहीं तो निकलेगा कैसे? ये तो एटीएम कार्ड उन्होंने बना लिया, डाल निकालते रहो निकालते रहो, मुसलमानों के वोट लेते रहो, पर दो मत उन्हें कुछ, क्योंकि अगर हमने, मैं जानती हूँ क्यों, कि अगर कुछ दे दिया तो नेक्स्ट इलेक्शन में हम क्या वादा करेंगे।
आप हाजी, देश की राजनीति में हम आपसे और भी बात करेंगे और विभिन्न पहलुओं को जानेंगे। अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। नजमा जी, ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आप जब बात हम लोग कांग्रेस की करते हैं, कांग्रेस के नेतृत्व की करते हैं, तो विरोधी जो हैं वो बीजेपी के नेतृत्व पर सवाल उठाते हैं। बीजेपी के बारे में विरोधी कहते हैं कि ये अटल जी की बीजेपी नहीं है, ये आडवाणी जी की बीजेपी नहीं है, ये नरेंद्र मोदी की बीजेपी है। आप इसे किस रूप में देख रही हैं? क्या अंतर है इन तीन नेताओं में?
देखिए, अंतर तीन में हर एक इंसान में, हर इंडिविजुअल में एक एक माँ के तीन बच्चे होते हैं, वो तीनों फ़र्क होते हैं। मेरी तीन लड़कियाँ तीनों अलग अलग हैं, एक ही पेट से पैदा हुई हैं। मगर सवाल ये है कि ये तीनों भारतीय जनता पार्टी से हैं और एक ही डोर में बंधे हुए हैं। अपनी अपनी पर्सनालिटी अलग अलग है उनकी। अटल जी एक दूसरे तरह के नेता थे, उनके बोलने का तरीका, उनके बात करने का तरीका, उनका सेंस ऑफ ह्यूमर, उनका काम करने का तरीका अलग था। आडवाणी जी अपने तरह के नेता हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत पढ़ते हैं, बहुत उनकी नॉलेज है, उनका जहन बहुत अच्छा है, उन्हें याद रहती है, वाकई याद रहते हैं, पुराने पुराने मैं भी भूल जाऊं उनको याद रहते हैं, उनकी अपना नेतृत्व है। नरेंद्र मोदी आज के नेता हैं, आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी के नेता हैं। देखिए उन्होंने किस खूबी से अपनी कैंपेन चलाई है। नरेंद्र भाई ने मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। आज हम ग्लोबलाइज वर्ल्ड में रहते हैं, आज हम कुएं के मेंढक नहीं हैं। आज इतनी पब्लिक मीटिंग्स छोटी-छोटी भी हो नहीं हो रही हैं, लोग डोर टू डोर जा रहे हैं, लोग एक दूसरे से संपर्क कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी जी और दूसरे नेता पब्लिक मीटिंग करके लोगों को अपना मैसेज दे रहे हैं। तो जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता है उसकी देश को ज़रूरत है और इसीलिए इस देश के नौजवान उनके साथ अपने को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, उनसे जुड़ रहे हैं, क्योंकि विकास करने के लिए हमें पुराने तरीके नहीं यूज़ करेंगे। चाहे खेती हो तो आज हल और दो बैलों की जोड़ी नहीं आती है, आज ट्रैक्टर का ज़माना है। कोई भी चीज़ हो, कंप्यूटर आ गए हैं, इंटरनेट आ गया है, उसका इस्तेमाल करके उन्होंने किया। तो ये आज का नौजवान उनमें अपना मुस्तकबिल, अपना फ्यूचर।
लेकिन आपा जी, एक वर्ग है या हम कहें विरोधी हैं जो नरेंद्र मोदी को कट्टरवादी मानते हैं, जो तानाशाह कहते हैं। क्या आपको लगता है नरेंद्र मोदी कट्टरवादी हैं या आडवाणी ज़्यादा कट्टरवादी थे?
कोई भी कट्टरवादी नहीं है, सब देश के हित में सोचते हैं। मैं उन लोगों से पूछना चाहती हूँ कि जब आडवाणी जी 2009 में खड़े हुए थे तो क्यों नहीं वोट दिया? अब कंपेयर कर रहे हो। और जब अटल बिहारी वाजपेयी जीत के आए हैं तो कांग्रेसियों ने क्या वोट दिया था उनको? तो सवाल ये है कि आप किस समय पर क्या बोल रहे हैं। और मैं तो जानती हूँ कि कांग्रेसी और दूसरे लोग जो हैं, जो सो कॉल्ड अपने को सेक्युलर कहते हैं, वो यही मिसालें देते हैं। अच्छा वो बहुत अच्छे थे, तो मैंने किसी से कहा कि अच्छा आपने उनको वोट दिया था अटल जी को? तो कहा नहीं। तो मैंने कहा फिर कंपेयर क्यों कर रहे हो? फिर दूसरे बोले नहीं आडवाणी जी ज़्यादा अच्छे थे मोदी से। तो मैंने कहा आडवाणी जी को वोट दिया था 2009 में? तो कहा कि नहीं। तो मैंने कहा ये तो तुम्हारे खाली दिमाग की एक वो है, जो दिमाग के अंदर एक गिरा बन गई है, वो उसको खोलो। क्योंकि नरेंद्र मोदी आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी के, मॉडर्न माइंड के, देश को आगे बढ़ाने के का नेतृत्व लेके आगे आए हैं देश के सामने, और उन्होंने एक अपनी मिसाल भी कायम करी है। ये नहीं है कि ऐसे ही बोल रहे हैं, बाकी लोग तो कोई सत्ता में बैठे ही नहीं जो बोल रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं, तो वो क्या जाने। पर जिसने भोगा है डेवलप पिछड़ेपन को, जिसने अग-, अगुवाई करी है, जिसने कंप्यूटर की टेक्नोलॉजी और लोगों को साथ लेके आगे बढ़ने की कोशिश करी, वो गुजरात है।
नजमा आपा जी, आप लंबे समय तक कांग्रेस में रहीं, आपको कांग्रेस में कहूँ विरासत में मिली, आपका खानदान का बड़ा गहरा रिश्ता कांग्रेस से रहा, कांग्रेस की विचारधारा से रहा, कांग्रेस की सोच से रहा। आप इंदिरा जी, राजीव जी सबके बहुत करीब रहे। आखिर ऐसा क्या हुआ कि आपने कांग्रेस छोड़ने का फैसला किया और भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया?
पहले तो आप ये मुझे बताइए, क्या ये वही कांग्रेस है जो मौलाना आज़ाद की थी? ये वही नेहरू की कांग्रेस है क्या? ये तो वो कांग्रेस है नहीं। मुझे जो विरासत में मिली थी तो कहीं तारीख के पन्नों में खो गई है। आज की जो कांग्रेस है वो बिल्कुल अलग कांग्रेस है। और जो खाली बात करते हैं, पंद्रह नुकाती प्रोग्राम की माइनॉरिटी की बात करते हैं, तो ये, ये प्रधानमंत्री या सोनिया जी, बड़े अदब से मैं उनका नाम ले रही हूँ, उनका प्रोग्राम नहीं है, राहुल जी का प्रोग्राम नहीं है, ये इंदिरा गांधी के ज़माने से पंद्रह नुकात चल रहे हैं। आप अपनी डायरी में प्रायोरिटी में लिखते हैं ना कि भाई पंद्रह काम मुझे करने हैं, तो भैया प-, इतने बरसों में, दो तीन दशक में, तो पंद्रह में से कहीं तो चौदह तो हो गया होता कि भाई हमने ये, हमने जो माइनॉरिटी के लिए वादा किया था, जो हमने उनसे कहा था, हमने अब ये पूरा कर दिया है। चाहे वो गरीबी ले लो, चाहे, अ, तालीम ले लो, चाहे नौकरियां ले लो। तो आज भी इंदिरा गांधी के ज़माने से पंद्रह नुकाती प्रोग्राम चल रहा है नाइनटीन एट्टी से। तो नाइनटीन एट्टी से अब आप कुछ नहीं कर पाए। ऐसी कांग्रेस में रहने से क्या फ़ायदा है, जो कहती कुछ है करती कुछ है। मेरा दिल ऊब गया। लोग मुझे बहुत कहते हैं कि अगर आप कांग्रेस में रहती हैं तो आप प्रेसिडेंट बन जाती हैं, वाइस प्रेसिडेंट बन जाती। मुझे अगर मैं बनती भी, ये तो मालूम नहीं है, तकदीर की बात है कौन क्या बनता है, अगर मैं बनती भी तो उसमें सिर्फ मेरा फ़ायदा होता। मगर मौलाना आज़ाद ने भी मुस्लिम लीग ज्वाइन नहीं करी, वो ज्वाइन करते तो बहुत बड़े नेता बन जाते, जिन्ना उनके आगे कुछ भी नहीं थे। मगर उन्होंने देश की सेकुलरिज्म को बता, बचाने के लिए एक सही रास्ता मुसलमानों को दिखाया कि तुम्हें ये देश तुम्हारा है, तुम्हें जीना यहाँ है, तुम्हें मरना वहाँ है। जिनको जाना था वो पाकिस्तान चले गए, बाकी तुम्हारी, तुम्हारी यही जन्मभूमि है। इसको प्रूफ करने के लिए वो कांग्रेस में रहे। और वही चीज़ मैं कह रही हूँ कि आज हम जो भी हैं, हिंदू हैं, मुसलमान हैं, तो बड़ी अच्छा हमारा मुल्क है कि यहाँ ये गुलदस्ते की तरह अलग-अलग तरह के फूल हैं।
और हम यहीं के रहने वाले हैं, हमें यहीं जीना है, यहीं मरना है। और बीजेपी कोई रिलीजियस पार्टी तो है नहीं, ये तो एक पॉलिटिकल पार्टी है, नेशनल पॉलिटिकल पार्टी। मैं एक बात और आपसे और कहूँ कि मुसलमानों को कोई विकल्प ही नहीं था पहले। एक कांग्रेस ही थी, हम भी कांग्रेस में थे, या रीजनल छोटी छोटी पार्टियां आई, वो भी थोड़े दिनों के लिए आई चली गई। पहली बार जब अटल जी की सरकार बनी और हमने उनकी कार्यशैली देखी, उनका तरीका देखा, उनका सबके लिए एक सोच बराबर देखी, तो वही मुझे ठीक लगी। मैंने कहा कि ये एक ऑल्टरनेट है, एक विकल्प है मुसलमानों के लिए। मैं तो जब बीजेपी में ज्वाइन करा है मैंने 2004 में, तो बीजेपी तो सत्ता से हट गई थी, सत्ता में नहीं थी कि मैंने सत्ता के लोभ में किया हो। तो ये बात मैं क्या बताऊं आपको, खाली लड़ाई झगड़ा किसी से मनमुटाव तो आदमी सेटल कर ही लेता है, मगर ये मनमुटाव जो मेरे दिल में था, ये मेरे कौम के लिए था, मेरे देश के लिए था, मेरे इंडिविजुअल नहीं था। अगर मैं इंडिविजुअल सोचती तो वहीं रहती और बर्दाश्त करती, जैसे बहुत से लोग रह रहे हैं और बर्दाश्त कर रहे हैं।
नजमा जी, एक छोटा सा ब्रेक और लेना है, ब्रेक के बाद फिर आपसे कुछ सवाल करूंगा। आ, आपा जी, लोग कहते हैं कि आपके सोनिया गांधी से कुछ मतभेद थे, क्या आपको आज कांग्रेस छोड़ने का कभी दर्द होता है, तकलीफ होती है?
देखिए, मतभेद तो होते हैं पॉलिटिक्स में, मतभेद नहीं होंगे तो डेमोक्रेसी कैसे चलेगी? डेफिनेटली मतभेद होते हैं, घर में बच्चों में आपस में मतभेद होते हैं, मियाँ बीवी में मतभेद होते हैं, मगर दिल नहीं टूट जाते हैं। जब दिल टूट गया तो उसको जोड़ा नहीं जा सकता, उसको छोड़ा जा सकता है। वही मैंने किया।
ऐसी क्या बात हुई कि सोनिया जी के स्तर पे या कांग्रेस में कि आपका दिल टूट गया?
नहीं, ऐसे सोनिया जी का सवाल नहीं है यहाँ, सोनिया जी अपनी जगह पे लीडर हैं, उसका सवाल नहीं था। सवाल ये है कि क्या किया, क्या कांग्रेस अपने उस रास्ते पे कायम है? वो रास्ता जब जो पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद बड़े-बड़े कारखाने बने, डेवलपमेंट की बात हुई, देश में तरक्की हुई, आज़ादी में के पहले हम देश बहुत पिछड़ा हुआ था, वो रास्ता तो छोड़ दिया। क्या डेवलपमेंट हुआ? आज इकोनॉमी की क्या हालत है, आज नौकरियों की क्या हालत है, अ, अ, कितने अनएम्प्लॉयमेंट है, आज स्कूल नहीं है, बच्चे मेरे ये, ये सीज़न आता है तो एकदम जैसे यलगार हो जाती है, लोग आते हैं के बच्चे को दाखिल करो, कोई कहीं आपकी पहचान हो किसी से कह के स्कूल को। ये हमारी एजुकेशन की हालत है और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं है। मौलाना आज़ाद ने एक बात कही थी कि मैं ये इस पे मुझे कोई एतराज़ नहीं कि मेरे बच्चे हिंदुस्तान से बाहर पढ़ने जाएं, मगर मैं चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की तालीम इतने हद तक पहुँचे कि लोग बाहर से तालीम हासिल करने हिंदुस्तान में आएँ और एक क्वालिटी एजुकेशन हो, क्योंकि किसी देश की तरक्की सिर्फ उसके कारखानों, सड़कों से, इंस्टीट्यूशन से नहीं होती, but the quality of mind. तो क्वालिटी ऑफ माइंड भी हम नहीं कर सके। तो जो कांग्रेस की खास थी, एक इन्होंने पकड़ के रख लिया, सेक्युलर सेक्युलर, मतलब टोपी पहनाओ और टोपी उछालो, बस उसी टोपी के चक्कर में रह गए। और कंधे पे रुमाल डालो और सर पे टोपी पहनो, यही मुसलमान को दे दिया हमने, इसके अलावा उन्हें कोई ज़रूरत नहीं है।
एक मुस्लिम रिजर्वेशन की बात उठ रही है, मुलायम सिंह कहते हैं वो सत्ता में आएंगे तो मुसलमानों को आरक्षण देंगे, कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद साहब भी कह रहे हैं मुसलमानों को आरक्षण देंगे। ये आपको क्या लगता है कि मुसलमानों को आरक्षण मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए?
देखिए, इंदिरा गांधी के टाइम पे भी ये सवाल उठता था, आरक्षण मिलना चाहिए, उन्होंने नहीं दिया। मैं ये समझती हूँ कि बजाय इसके कि उन्हें आरक्षण दें, उनको आगे बढ़ाएं ताकि वो बराबर के दर्जे पे आ जाएं, उनके साथ बराबरी का सलूक हो, उनको बराबरी के मौके मिलें, तो उनको हाथ पकड़ के ऊपर लाने की ज़रूरत है। आरक्षण देने से मसले का हल नहीं निकलता है। तो अगर हिंदू गरीब है, एक ब्राह्मण यूपी का वो गरीब है, एक कुर्मी गरीब है और एक मुसलमान है जो उसका पड़ोसी है वो भी गरीब है, तो कार्यक्रम दोनों के लिए बराबर होना चाहिए कि वो गरीबी की रेखा से ऊपर आए। हमारे यहाँ डेवलपमेंट पर ऑल है, अपीजमेंट नहीं है। मगर ये जो बात करते हैं, कुछ किया, अगर कुछ करके दिखाया होता मुसलमानों के लिए तो वो उनको ज़रूरत होती रिजर्वेशन की, अपने बलबूते पे आते। मुझे मौका मिला तो मैं किसी रिजर्वेशन से ऊपर नहीं आई, मैं तो अपने मौके से आई। इंटरनेशनल यून कॉन्फ्रेंस में और आईपीयू में प्रेसिडेंट चुनी गई, वहाँ कोई रिजर्वेशन होता है? तो उनकी काबिलियत को बढ़ाने की ज़रूरत है, उनको रिजर्वेशन देने की ज़रूरत नहीं है। कब तक रिजर्वेशन देंगे और क्यों क्यों नहीं हम एक गरीबी की रेखा से, मेरे नज़दीक दुनिया में, हिंदुस्तान में दो तरह के लोग हैं, एक हैव्स और एक have not. एक वो जिनके पास सब कुछ है, एक वो जो गरीबी की रेखा के नीचे हैं। उसमें चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, पारसी हो, ईसाई हो, कोई भी हो।
वो जो गरीबी की रेखा से नीचे है उसको ऊपर लाना है, क्योंकि अब जो गरीबी की रेखा से नीचे की तादाद बढ़ती जाएगी तो देश की तरक्की लॉपसाइडेड होगी, बराबर तरक्की नहीं होगा।
आपा जी, बीजेपी के बारे में कहा जाता है कि वो मुसलमानों को टिकट लोकसभा के विधानसभाओं में देती नहीं है। बात करती है मंदिर बनाने की, बात धारा 370 की करती है, बात सिविल कोर्ट की करती है। आप मुसलमानों को टिकट देंगे नहीं, मुसलमानों को पार्टी में संगठन में आने नहीं देंगे। अगर आने देंगे तो एक टोकन के रूप में दो तीन चेहरे पार्टी में रखेंगे। तो आखिर मुसलमान जाए भी तो जाए कहाँ?
देखिए, ताली दोनों हाथ से बजती है। अगर मुसलमान जिस तरह के घृणा रखते हैं भारतीय जनता पार्टी को, उससे थोड़ा ऊपर उठ के सोचें और पार्टी के साथ जुड़ेंगे तभी तो उनको टिकट मिलेगा। मैं पार्टी के साथ जुड़ी हूँ, मुझे Rajya Sabha में सेकंड टर्म मिला। नकवी साहब पार्टी के साथ जुड़े हैं, उनको Rajya Sabha मिली। शाहनवाज जुड़े हैं, उन्हें मिली। भाई जितने होंगे, नमक बराबर लोग अगर रहेंगे तो नमक पूरा तो ले लिया है भारतीय जनता पार्टी, किसको नहीं दिया। सवाल यहाँ ये उठता है, और इलेक्शन जो है वो एक मैकेनिकल प्रोसेस है। इलेक्शन लड़ते हैं जीतने के लिए लड़ते हैं। अगर मुसलमान वोट ही नहीं दे रहे हैं इतने बरसों से, तो उनको कैंडिडेट कैसे बनेंगे?
आपा जी, जैसे सच्चर कमेटी की रिपोर्ट का आप भी जिक्र कर रही है और हमने भी सच्चर कमेटी की रिपोर्ट को देखा है, और उसके अनुसार देखें तो राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक हर दृष्टि से जो मुसलमान हैं वो पिछड़े हुए हैं देश में, उनकी तरक्की।
ए, एक बात इससे पहले मैं कह दूं, उसी में आपको मैं गुजरात की मिसाल दूं, जो सबसे ज़्यादा गुजरात को कंपेयर किया जाता है, बोला जाता है। गुजरात, गुजरात में जब मुसलमान जुड़े नरेंद्र मोदी जी के साथ, तो जो हमारी बेसिक डेमोक्रेसीज होती हैं, जो पंचायतें होती हैं, ज़िला परिषद होती हैं, लोकल बॉडीज होती हैं, उसमें कितने मुसलमानों को टिकट दिया और वो जीत के भी आए। तो जब जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जुड़ोगे नहीं तो जीतोगे कैसे?
और जो दूसरा सवाल मैंने आपसे किया कि सच्चर कमेटी की जब बात होती है, जैसा आप भी कह रही थी, राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक दृष्टि से मुसलमान पिछड़े हुए हैं, क्या इसकी वजह यह तो नहीं कि मुसलमानों ने सब दलों को वोट तो दिए, लेकिन कोई आज़ादी के बाद, जैसे मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद साहब थे, उन जैसा कोई नेता आज़ादी के बाद उभर के सामने नहीं आ, आ सका?
उभरने ही नहीं दिया, टोकनिज्म किया, उभरने कहाँ दिया? और जिसने भी आवाज़ उठाई उसकी आवाज़ को दबा दिया, उसको निकाल दिया। उन्होंने देश के साथ बराबरी का सलूक ही नहीं किया, कुछ किया नहीं डेवलपमेंट के बारे में कि भाई माइनॉरिटी को हम एजुकेशन दें, आगे लाएं, सबके बराबरी के सब में खड़ा करें, मौका दें, कुछ तो नहीं दिया। खाली बोला, ज़बानी बोला, अपीजमेंट जिसको हम कहते हैं, जो सबको बड़ा बुरा लगता है, वो सच्ची बात है।
कहनी और करनी में बहुत फ़र्क है। नियत ठीक नहीं हो तो नीति कभी ठीक नहीं चलती। आप कितना भी मैनिफेस्टो बना लो, कितने भी भाषण कर लो, आपकी नियत ही ख़राब है तो उसमें तरक्की नहीं मिलेगी। नरेंद्र मोदी की और भारतीय जनता पार्टी की नियत अच्छी है, नीति तो अच्छी है ही, नियत भी अच्छी है, इसलिए आज वो इतने लोकप्रिय हो रहे हैं पूरे देश में।
आपा जी, अभी इमाम बुखारी ने कांग्रेस अध्यक्ष से मुलाकात की, फिर कहा कांग्रेस को मुसलमान वोट दें। कुछ और स, और मुस्लिम धर्मगुरुओं से भाजपा अध्यक्ष राजनाथ सिंह भी मिले। ये धर्मगुरुओं की जो मुस्लिम धर्मगुरु हम कहें या मौलाना या इमाम साहब कहें, इस राजनीति को किस रूप में देखती हैं आप?
देखिए, शाही इमाम साहब का ये पहला मौका नहीं था। वो तो हर एक पॉलिटिकल पार्टी से अलग अलग वक्तों में उनके अब्बा वालिद मरहूम वो इंदिरा जी से मिले और उन्होंने उनका साथ दिया। फिर उसके बाद किसी और पार्टी के साथ चले गए, फिर उनके बेटे, और उन पार्टियों के साथ अपने को आइडेंटिफाई करा, कांग्रेस छोड़ दी। अब कांग्रेस के पास गए कि हम कांग्रेस को वोट देना चाहते हैं। तो मैं उनकी पॉलिटिक्स पे कोई राय देना मुनासिब नहीं सकती है। वो लोग सब जानते हैं कि वो क्या करते रहे।
आपा जी, आपने हमसे विभिन्न मुद्दों पर खुल के बात की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगले सप्ताह हम फिर एक नई शख्स के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।